तो ये एक रिव्यू वीडियो है ना कि इमली का जो भी नया Storyline है ना, ये सच में काफ़ी बेहतरीन है। हालांकि थोड़ी सी जो प्रॉब्लम्स विश्वा के लिए क्रिएट करते हैं ना, तो सच में उसकी मॉम की जो ऐसी हालत हो जाती है जिसको देख पाना ये काफ़ी ज़्यादा तकलीफ उसे देती है और उसे इतना ज़्यादा परेशान कर देती है ना कि वो खुद को जान से मारने के लिए भी सोच लेता है। तो सच में ये बहुत अजीब भी है। खैर पता है जो इसकी प्लानिंग होती है ना कि अगस्त्य को फंसाएगा, तो ये क्या करता है, डीजीपी को तो बुलाता है और इमली को बोलता है, इमली तुम्हें डीजीपी के सामने अगस्त्य के खिलाफ में स्टेटमेंट देनी है कि अगस्त्य ने तुम्हें किडनैप किया था। लेकिन इमली और अगस्त्य की तो ऑलरेडी ये प्लानिंग होती है, तो डीजीपी के सामने सारी सच्चाई खोलकर रख देते हैं। जो भी इमली ने उससे बातें करते ऑडियो रिकॉर्ड की थी वो फेक एक्सीडेंट वाली, तो ये सारी चीजें डीजीपी को बताती है। और जैसे डीजीपी को पता चलती है, हाथों हाथ इसे सस्पेंड करके इसका लाइसेंस भी ले लेते हैं, इसका गन भी वापस ले लेते हैं। और अब ये चीजें इतनी ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड होती है इसके और इसकी फैमिली के लिए, अब बेचारे बिल्कुल पूरे तरीके से टूट जाते हैं, इनका हौसला खत्म हो जाता है वापस से खड़े होने का। इसकी मॉम इस बात से इतनी ज्यादा आहत होती है कि वो खुद को एक कमरे में बंद कर लेती हैं, क्योंकि उनके बेटे पे इतने सारे इल्जाम जो लगते हैं उन्हें हर पल परेशान करने लगते हैं। वो खुद को कमरे में बंद करके ऐसे सोचने लगती है कि उन्हें भी मर जाना चाहिए, उन्हें अपने पति के पास में चले जाना चाहिए। आखिर जिस बेटे पर भरोसा करके उन्होंने सोचा था कि शायद बदला लेंगी, अब उसके साथ ही गलत हो रहा है। अपने बदले के लिए वो अपने बच्चे की जिंदगी को तबाह नहीं कर सकती, इस बारे में वो भी सोचने लगती है। विश्वा अपनी मॉम को लेकर के काफी ज्यादा चिंतित है, वो डिप्रेशन में चला जाता है। वो कई बार मतलब रात से सुबह हो जाती है ना, खुद खाना खाता है और अब वो बहुत ज्यादा परेशान होने लगता है कि उसे कैसे भी करके अपनी मॉम के साथ में जैसे सब कुछ पहले हालात थे ना वैसे ही करना है। वो बहुत दूर चला जाएगा ऐसा वो सोचने लगता है। वो अपनी मॉम से भी वादा करता है, हालांकि उसको टूटता हुआ देख करके इमली को इतनी ज्यादा तकलीफ होती है कि वो फैसला कर लेते हैं कि वो विश्वा की मदद करेगी। अब देखो जो भी चीजें हुई इनकी फैमिली के कारण जो भी प्रॉब्लम्स क्रिएट हुए हैं, अब इमली ने तो ऐसा डीजीपी के सामने बोल रखा था कि अगस्त्य ने मुझे किडनैप नहीं किया बल्कि मैं उसके साथ गई थी, तो अब उसे जा करके वापस अपना स्टेटमेंट वापस लेना हो। लेकिन अगस्त्य का यहाँ से दोहरा रूप देखने को मिलता है, उसे फर्क ही नहीं पड़ता कि विश्वा के साथ में क्या हो रहा है। उसे लगता है कि विश्वा ने धोखा दिया है, तो अब इसे अपने ईगो की बात आती है कि भाई मेरी ईगो सबसे आगे है। तो जिस कारण वो इमली को बोल देता है कि इमली तुम उसकी मदद नहीं करोगे और मुझे फर्क नहीं पड़ता उसकी मॉम और उसके साथ में क्या होता है, वो जिए या मरे। लेकिन यही जो पोस्ट टर्निंग पॉइंट लेती है ना, ये थोड़ा सा बहुत अजीब हो जाता है। लेकिन एक पल के लिए तुम ऐसा भी कह सकते हो कि इसकी जरूरत नहीं लगती थी, मतलब ऐसा कि समझो कि देखा दिखाया जैसा लगता है। इमली के सामने दो रास्ते होते हैं, या तो वो चुपचाप अविनाश का साथ दे या फिर वो चुपचाप अगस्त्य के साथ। अगर अविनाश के साथ में जाती है तो अगस्त्य से उसका रिश्ता हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा। जब इमली ये फैसला कर लेती है कि वो विश्वा की मदद करेगी तो शिवानी वापस आती है घर पे, तो शिवानी को वापस उसके ससुराल वो भेज देती है। लेकिन जाने से पहले जब अगस्त्य रोक करके ये बोल देता है इमली को कि आखिर तुम क्या चाहती हो, एक मतलब जो हमारे साथ में इतना गलत कर रहा था हम उसके घर अपनी बहन को भेज दे, कभी नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकता और मैं इस रिश्ते को तोड़ दूंगा।
लेकिन अब शिवानी तो अविनाश से प्यार करती थी और अविनाश को ऑलरेडी इस बारे में कुछ भी नहीं पता है, तो भला कैसे किसी के लिए स्टैंड ले सकता है। बल्कि जब शादी हो रही थी विश्वा और इमली की तभी तो चला गया था ना, तो एक तरफ से देखा जाए तो वो ठीक है, ठीक है अपने जगह पे। तो ऐसा इमली बताना चाहती है, लेकिन अगस्त्य को ये बातें समझ में नहीं आती, उसके लिए उसका रुतबा बरकरार रहना चाहिए, तो वो फैसला कर लेता है। इमली हालांकि मदद करती है शिवानी की और बोलती है कि शिवानी अपने ससुराल जाएगी, फर्क नहीं पड़ता कि मेरे रिश्ते रहे या ना रहे। अब देखो ये सेम Storyline तेरे मेरी डोरियाँ जैसी भी है, उनमें भी यही प्रॉब्लम है। अंगद चाहता है कि गैरी भाई ना रहे, गैरी दूर चला जाए, लेकिन अब गैरी को गलत साबित करने के चक्कर में साहिबा तो गलत को सही नहीं ना बोल सकती, और इस बार तो वहाँ पे अंगद भी गलत ही होता है। तो ये दोनों की Storyline थोड़ी सी मैच कर जाती है, तो थोड़ा सा लगता है कि भाई कुछ हो रहा है क्या, कॉपी <laughs> कॉपी कैट तो नहीं बोल सकते, खैर थोड़ा सा मैच हो जाता है कभी कभी, लेकिन फिलहाल ठीक ही है। हालांकि ये टर्निंग पॉइंट थोड़ी सी अजीब है, देखने में क्या मज़ेदार हो सकती है, और घर छोड़ने के जाने की ये काफ़ी बार रिपीट हुई है, तो इतना रिपीट होने से पहले ही हो सकता है कि नव्या का कुछ भी हो सकता है। वैसे ये Storyline क्या वाकई में ठीक ठाक है या फिर इसमें और भी चेंजेस होने चाहिए? खैर तुम्हारे क्या ओपिनियन है, क्या वो चली जाएंगी या फिर वो रहेंगी, मतलब जिंदा? देखते हैं लोग क्या हो सकता है क्या नहीं। तुम चाहो तो बता सकते हो तुम क्या सोचते हो इस बारे में।